स्लीपिंग मेडिसिन अगर आप ज़्यादा डोज ले लो तो दोस्तों जैसे 12 घंटा के प्लेस पे आप 18 घंटा सो के रहते हो, ठीक वैसे ही मार्केट मुझे लगता है खास करके बैंक निफ्टी भाई स्लीपिंग मेडिसिन एक डिब्बा ही खत्म कर दिया है। पिछले तीन दिन से सो ही रहा है। और जो लोग मेरे फ्री वाले ग्रुप पे नहीं जुड़े हैं, Join Telegram बोल के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हो, उस लिंक को क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मेरे भाई कल के दिन अगर जाग गया, ट्रेंडिंग मार्केट हो गया, तो लाइव मार्केट में जैसे मैं लेवल देता हूं हमेशा दूंगा पच्चीस हजार चार सौ चौरासी के नीचे क्लियर कट मैंने उस दिन सेल करने को कहा था और जैसे ब्रेकडाउन किया वन फ्लो में निफ्टी 80 पॉइंट गिरा है। और आज के दिन मेरे भाई यही ड्रामा करने वाला है, यही सोने वाला है बोल के मैंने प्रॉपर ऑप्शन चेन एनालिसिस दे दिया था। लाइव मार्केट में 11:38 पे ही बोल दिया था कि आज पर ऑप्शन चेन डाटा चौवन हजार दो सौ रेजिस्टेंस है, 53,900 मेरे भाई सपोर्ट है और इसके रेंज के अंदर ही रहेगा और टिल then sideways बोल के लिखा था, वही हुआ आज के दिन मार्केट में। तो यार ऑप्शन चेन एनालिसिस के लिए तो यार फ्री वाले टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। और कल के दिन निफ्टी का एक्सपायरी भी है और ये वीडियो में मेरे भाई bank Nifty, mid cap Nifty, fin Nifty three index का एनालिसिस करेंगे। आप बोलोगे भाई मेन काम छोड़ दिया, लाइक निफ्टी का एक्सपायरी उसका वीडियो कहाँ गया? मेरे भाई मेन काम मैं नहीं छोड़ता, पहले ही कंप्लीट कर लेता हूँ, ऑलरेडी यार वीडियो डाल दिया। इसीलिए मैं कहता हूँ क्लियर कट की प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मेरे भाई देखो एक वीडियो मिस होता है तो यार आप फिर अपसेट हो जाओगे या फिर आप ढूंढते रह जाओगे और लोग ऐसे ही कमेंट करते हैं ये वाले वीडियो पे कि भाई निफ्टी का एक्सपायरी नहीं डाला। तो यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। आप सेकंड वीडियो देख रहे हैं, डेली दो वीडियो क्यों डालता हूं आप लोगों के लिए। और यार लाइक कीजिए, देखिए 115 लाइक का टारगेट मैं दे रहा हूं, बहुत कम लाइक टारगेट है, 115 लाइक चुटकी बजाते ही कंप्लीट हो जाएगा। तो यार स्मैश कीजिए, जो भी आपने कॉल पुट लिया है कमेंट कर लीजिए दोस्तों, मैं तो सबका रिप्लाई देता हूं, कभी इग्नोर नहीं किया, वो सब लोग जानते हैं, सबका कमेंट का रिप्लाई नौ बज के आठ मिनट से पंद्रह मिनट के अंदर दे ही देता हूं यार, हर दिन देता हूं। और यार मेरे देने से पहले बाकी लोग भी आपका हेल्प कर लेंगे, या फिर आप भी कमेंट कीजिए, आप भी किसी का कमेंट देखें, कोई अगर कॉल लिया आपने कॉल लिया है then help कीजिए, कम से कम आइडिया तो मिल जाएगा यार। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और पहला प्लान दोस्तों कल के दिन के लिए, अगर बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन हो गया, ये जो पिछले तीन दिन से सोया है, कल भाई सोता हुआ शेर जागता हुआ दिख रहा है। अगर कल के दिन fifty four thousand fifty four thousand two hundred forty seven अगर ब्रेकआउट कर देता है ना तो बाइंग की तरफ जाएंगे। प्लान नंबर ए सिंपल है दोस्तों, इसके पीछे रीजन क्या है, अगर आप देखोगे मंडे सो गया, ट्यूसडे सो गया, वेडनेसडे सो गया, लेकिन मेरे भाई एक रेंज पे सोया है, एक रेंज पे हॉल्ट कर रहा है। अगर आप देखोगे फिफ्टी 4190 से 54,247 एक प्रॉपर कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस जोन है। इसी रेजिस्टेंस जोन से अगर आप देखोगे दोस्तों रिजेक्शन किया, फिर ऊपर गया थोड़ा सा रिजेक्शन, फिर कल के दिन टच किया, फिर रिजेक्शन, आज के दिन भी आके आप देख सकते हैं डॉट कहीं ना कहीं उसी रेजिस्टेंस के आसपास हॉल्ट किया है। तो मेरा कहने का मतलब है दोस्तों एक अपसाइड का मूव दे दिया, एक टॉप बना दिया, एक रेजिस्टेंस क्रिएट हो गया, उसी रेजिस्टेंस के आसपास तीन दिन से कहीं ना कहीं मार्केट हॉल्ट कर रहा है। सो कल अगर मार्केट फ्लैट ओपन हुआ, मल्टीपल टाइम आप कह सकते हैं ये रेजिस्टेंस कहीं ना कहीं टेस्ट हो चुका है। आफ्टर ब्रेकआउट थोड़ा सा रिट्रेसमेंट लेके फिर जब ऊपर जाएगा डेफिनेटली व्यू बाइंग के तरफ ही होना चाहिए और टारगेट थोड़ा कल के दिन आप बड़ा रख सकते हैं, क्योंकि यार बहुत साइडेज हो गया। तीन दिन के बाद पॉसिबिलिटी यही बनता है कि कल के दिन आपको एक ट्रेंडिंग मोमेंटम देखने को मिले। प्लान नंबर ए क्लियर है, कट है। प्लान नंबर बी की तरफ जाते हैं। कल के दिन अगर market slightly gap down open हुआ या फिर फ्लैट ओपन होके यहाँ पे थोड़ा कंसोलिडेट करके बिलो 54,000 लेवल के नीचे प्राइस एक्शन दिखा, देखो ब्रेकडाउन करने पे कुछ नहीं होगा। 54,000 के नीचे पांच मिनट का एक रेड कैंडल का कलर का रेड कलर कैंडल क्लोज दे दिया, चलो यार मैं पुट बाय कर लेता हूं, बहुत गलत है, ऐसा करना ही नहीं है। 54,000 के नीचे एक दो रेड कैंडल क्लोज हो जाने दो, थोड़ा सा ऊपर एक ग्रीन कैंडल करने दो, फिर जब ब्रेकडाउन कर रहा है ना दोस्तों तब जाके एक प्राइस एक्शन कंफर्मेशन मिलेगा। और उसके साथ साथ दोस्तों डॉट आप देख सकते हैं जो सपोर्ट ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ किया वो भी टूट जाएगा और नीचे का सपोर्ट 54,000 भी। तो अगर 54,000 एक राउंड लेवल भी है, सपोर्ट भी है, सपोर्ट ट्रेंड लाइन टूटेगा तो इसके नीचे जब प्राइस एक्शन दिखाएगा ना तब जाके हम पुट बाय करेंगे। क्लियर हो गया दोस्तों। प्लान नंबर सी की तरफ चल, चलते हैं और वो प्लान नंबर सी है दोस्तों मीडियम गैप अप पे। मैं एक बड़ा गैप अप बोल देता हूं तो यार लोग बोलते हैं कि हम हमें पता है वो क्या करना है, क्योंकि हर एक वीडियो में आप बताते हो। तो मीडियम गैप अप पे कल के दिन क्या व्यू रहेगा? मीडियम गैप अप पे भी व्यू बाइंग की तरफ ही रहेगा, क्योंकि देखिए मार्केट का नेचर यही है। मार्केट अगर नीचे गिर रहा है तो एक दिन ट्रेंडिंग रहेगा, तीन चार दिन टाइम पास करेगा, अगेन रेंज टूटेगा नीचे की तरफ तो गिर जाएगा। ठीक वैसे ही दोस्तों ऊपर की तरफ मार्केट उठा, अब तीन दिन से हॉल्ट कर रहा है, कल अगर ब्रेकआउट देगा तो एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है। और वही स्ट्रक्चर कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं दोस्तों कि एक अच्छा खासा उस दिन अप मूव दिया and then Monday Tuesday Wednesday हो गया है, तीन दिन पूरा साइड एक रेंज के अंदर, एंड then breakout जब देगा तो मूव कंटिन्यू रहेगा। सो कल अगर मीडियम गैप अप हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, बस आपको पोजीशन लेना है। तो आपको करना क्या है, देखिए यहाँ से ना मैं एक जोन ड्रॉ करता हूँ आप सबके लिए, यहाँ पे यहाँ तक आप क्लियरली समझ में आ गया, एक जोन ड्रॉ कर दिया बस, जो जो रेजिस्टेंस है उसको थोड़ा सा कनेक्ट करके इसको थोड़ा सा हम रेड कलर कर लेते हैं, परफेक्ट यही सही रहेगा। और एक जोन आप क्या देख रहे हैं कि भाई ये जो आपने जोन ड्रॉ किया हमारे सामने पाँच मिनट टाइम फ्रेम पे, ये एक रेजिस्टेंस जोन है, बिल्कुल आपने सही समझा। यहाँ से आप देख सकते हैं एक बार, यहाँ से आप देख सकते हैं दो बार, यहाँ पे आप देखिए तीन चार बार और दो बार टच किया, तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि यार सही तो है, यहाँ से बार बार प्राइस कहीं ना कहीं आज के दिन भी प्राइस यहाँ पे रुका है, that means कि ये एक रेजिस्टेंस है। कल मान लेते हैं यहां से ना मीडियम गैप अप यानी कि 100 पॉइंट का 80 पॉइंट का छोटा सा गैप अप मैं बोल रहा हूं खुल गया। ओके, that इसका क्या मीनिंग हुआ कि यार ये एक रेजिस्टेंस था, इसको तोड़ के तो गैप अप खुला है ना, इसके ऊपर मार्केट गया है तो इसको तोड़ के ही गया है। सो यहां पे आप देख सकते हैं कि एक रेजिस्टेंस है, बट ऑलरेडी अगर मार्केट तोड़ के इसके ऊपर खुला है ना तो यार रेजिस्टेंस को तो तोड़ दिया, अब फिर जब नीचे आएगा तो क्या बनेगा, सपोर्ट बनेगा, यहां से फिर मार्केट ऊपर जाएगा। तो अभी आप मेरी बात समझ रहे हैं कि कल अगर मीडियम गैप अप खुला, जैसे ही डिप डुबकी मारा, डुबकी मारेगा आज का क्लोजिंग प्राइस के आसपास, ये जोन मैं आपके सामने ड्रॉ किया हूं, कोई रॉकेट साइंस नहीं है दोस्तों, सिंपली आपको कनेक्ट करना है, ये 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 जो आप देख रहे हैं प्राइस एक्शन थोड़ा सा ऐसे समझ के कनेक्ट कर देना है आप, आपको। तो यार ये जोन कल के लिए आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कल मीडियम गैप अप खुला, थोड़ा नीचे आके आपको चौवन हजार एक सौ तीस से चौवन हजार एक सौ अट्ठासी इस जोन से आपको डब्ल्यू पैटर्न बनता हुआ दिखा, कॉल की तरफ जाएंगे। थोड़ा गैप अप खुल के थोड़ा डुबकी मारा, यहां से हायर हाई दिखा, फट से कॉल की तरफ जाएंगे। थोड़ा डुबकी मारा इस जोन के अंदर, यहां से एक बुलिश कैंडल दिखा पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे, उसका हाई ब्रेकआउट करता हुआ दिखा। ये जो मोमेंट है, ये जो रैली है, ये कंटिन्यू रहेगा, ठीक है। अब चले जाते हैं प्लान नंबर डी पे। अगर कल के दिन बड़ा गैप अप खुल गया तो 101% फिर प्लानिंग सेल की तरफ रहेगा, क्योंकि पिछले तीन दिन से जितने भी लोग कॉल वगैरह बाय किए हैं और इवन आज के दिन गैप डाउन खुला, थोड़ा सा ऊपर आ गया, तीन कैंडल पूरे दिन सोता रहा, तो सोते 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 वो स्नेल हो ना, अब देखते हैं दीवार पे भाई स्नेल जितना धीरे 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 जाते हैं, ठीक उतना ही धीरे से मार्केट आज के दिन ऊपर गया है। तो यार जितने भी लोग कॉल बाय किए हैं ना, कल गैप अप खुलते हैं अपना बाय पोजीशन एग्जिट करेंगे, मार्केट नीचे की तरफ आएगा। सो प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिलेगा। कल बड़ा गैप अप हो गया तो यार बड़ा गैप अप यानी कि 300 पॉइंट, 350 पॉइंट को बड़ा गैप अप मान सकते हैं। सो बड़ा गैप अप खुला, लाइक लोअर लो बनते ही पुट बाय करेंगे। बड़ा गैप अप खुला, पहला पांच मिनट कैंडल बन गया, उसका लो टूटा, पुट बाय करेंगे। एम पैटर्न बना, पुट बाय करेंगे। पुट के तरफ ही देखेंगे आफ्टर बिग गैप अप, ठीक है। और गैप डाउन पे तो भाई मैं तो कल भी बोला था, गैप डाउन होगा तो मार्केट रिकवर कर देगा, और भाई कर दिया।
गारंटी दे के बोला था, लेकिन कल के दिन ट्विस्ट अलग रहेगा। प्लान नंबर डी की मैं बात कर रहा हूं। कल अगर मार्केट गैप डाउन खुला तो ये थोड़ा उम्मीद कम ही रखिए कि कल भी मार्केट रिकवर हो जाएगा, होगा 50-50 चांस है, उसका भी हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए कल अगर मार्केट मान लेते हैं बड़ा गैप डाउन इस प्लेस पे, इस प्लेस पे ऐसे कुछ खुल गया ना, तो डेफिनेटली नीचे सपोर्ट है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सपोर्ट है, यहाँ पे आज के दिन सपोर्ट बनाया, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। होगा क्या कि अगर गैप डाउन खुल गया तो बायर तो रिकवर करेंगे, ऑब्वियस ही बात है, वो कोशिश करेंगे। सो आफ्टर गैप डाउन हमारा पहला प्रायोरिटी हायर हाई देखते ही बाइंग करना है, राइट, डब्ल्यू पैटर्न देखते ही बाय करना है, तो ये तो हमारा प्रायोरिटी रहेगा बाइंग की तरफ ही। लेकिन अगर बड़ा गैप डाउन कल खुल गया, अगर गैप डाउन खुल के नीचे आके फिर ऊपर जाके फिर नीचे आ रहे हैं, ऐसे लोअर लो प्राइस एक्शन बना रहा है, तब भी दोस्तों आप पुट के तरफ जा सकते हैं, राइट। पुट के तरफ गैप अप खुलने पे मैं ये नहीं बोल रहा हूं कॉल के तरफ जाइए, लेकिन गैप डाउन खुलने पे मैं जरूर ये बोल रहा हूं पुट के तरफ जाइए, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है। और दो तीन बार तो सस्टेन कर चुका है। सो कल गैप डाउन खुला और लोअर लो प्राइस एक्शन दिखा, मतलब खुला नीचे आया ऊपर जाके फिर नीचे आ रहा है, पुट बाय करेंगे। खुला ऊपर गया फिर नीचे आके डिप दे के ऊपर जा रहे हैं तो बाइंग की तरफ जाएंगे, ठीक है। अब चले जाते हैं ऑप्शन चेन पे, लाइक 54,135 के आसपास दोस्तों क्लोज दिया है बैंक निफ्टी। अब आ चुके हैं बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन पे, कॉल राइटर पुट राइटर, और ये ऑप्शन चेन एक अक्टूबर का है, आज तो खत्म हो गया, एक्सपायरी था। तो देखिए 54,135 के आसपास क्लोज दिया है बैंक निफ्टी। तो 54,200 पे आप देख सकते हैं तीन लाख कॉल राइटर, 54,100 पे कुछ खास कॉल राइटिंग नहीं है, पांच लाख है, उसके ऊपर एक लाख है। अब आज ही खत्म हुआ है यार, तो क्या ही डाटा बनेगा। तो कल के दिन 54,200 के ऊपर बाइंग के तरफ ही जाएंगे। नीचे की बात करूं तो यहां पे 54,000 एक राउंड लेवल है, भरोसा बहुत है पुट राइटर को, 10 लाख से ज्यादा पुट राइटिंग हुआ है यार 54,000 के लेवल पे। तो बिलो, इसीलिए तो मैंने प्लान नंबर बी पे कहा था आपको, बिलो 54,000 हम पुट के तरफ जाएंगे। 54,000 के नीचे जब तक प्राइस एक्शन नहीं दिखता तो पुट के तरफ हम नहीं जाएंगे, ठीक है। अब चले जाते हैं दोस्तों mid cap Nifty. Mid cap Nifty की अगर मैं बात करूं, कल के दिन अगर फ्लेट ओपन हुआ, एबव 13,267 प्राइस एक्शन दिखा, breakout retracement and then up, breakout retrace and then up, यही प्राइस एक्शन दिखा एबव 13,267, देन बाइंग की तरफ जाएंगे। एंड 13,325 के ऊपर बड़ा मूव देखने को मिलेगा, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस, मैं बोल रहा हूं बहुत बड़ा, यानी कि बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है, तो ध्यान रखिए। अगर 13,325 के ऊपर गया देन गो फॉर बाय। और सेल की अगर मैं बात करूं देन 13,200 फाइव बिलो हम पुट की तरफ जाएंगे, तेरह हजार दो सौ पाँच के नीचे सेल की तरफ, क्योंकि support trend line touch up, support trend line touch up. तो अगर कल के दिन support trend line break down करेगा, उसके साथ साथ दोस्तों जो तेरह हजार दो सौ पाँच का लेवल है वो भी ब्रेक डाउन कर देगा सपोर्ट लेवल, एंड पुट के तरफ जाएंगे। बाकी सेम है प्लान, गैप अप खुला तो बड़ा गैप अप खुला तो सेल, बड़ा गैप डाउन खुला तो बाय। अब चले जाते हैं दोस्तों लाइक फिन निफ्टी। फिन निफ्टी की अगर मैं बात करूं कल के दिन के लिए सिंपल है, अगर फ्लैट ओपन हुआ पच्चीस हजार अड़तीस का लेवल ब्रेक किया, सीधा बाइंग की तरफ जाना है, breakout little retracement and then up, क्योंकि आप देख सकते हैं twenty five thousand thirty eight new life time high, एक रेजिस्टेंस सिंपली ब्रेकआउट करेगा, बाइंग की तरफ जाएंगे। फ्लैट ओपन होके छब्बीस हजार नौ सौ सैंतीस के नीचे आएगा, then put के तरफ जाएंगे, क्योंकि आप देख सकते हैं एक बार ट्रेंड लाइन, दो बार ट्रेंड लाइन, तीसरी बार ट्रेंड लाइन को टच करके ऊपर गया एंड then like twenty four thousand nine hundred thirty seven एक का स्विंग है, एक सपोर्ट है, तो उसके नीचे गया, then put के तरफ जाएंगे। बाकी तो प्लान सेम है दोस्तों, गैप अप और गैप डाउन पे। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दीजिए, जाके फ्री वाले ग्रुप पे ज्वाइन कर लीजिए, अपने मम्मी को बहुत सारा प्यार दीजिए, उनका हमेशा ख्याल कीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं कल के दिन। Thank you so much, take care, bye and see you.